हलो फ्रेंज, वल्कम बेक टू माई चैनल, अनिशा का जहाँ आज भी मुझे बेनिला केक का ही ओडर मिला है आजा केजी का बेनिला केक बना रही हूँ तो स्पॉंज का उपर वाला डॉम शेप काट के साइट कर लिया और थ्री पीसे में नाइफ से पहले कट लगा लेंगे उसके बाद धागे से पूरा कट कर लेंगे थ्री पीसे में कट कर लिया है केक बेस में थोड़ा सा क्रीम लगा लेंगे ताकि केक फिस लेना पहला लेयर रख दिया है सुगर सिरप से मॉइस कर लेंगे उसके बाद क्रीम लगा लेंगे क्रीम को स्प्रेट करने के बाद सेकंड लियर रख देंगे सेकंड लियर को भी अच्छे से सुगर सिराप से सोक कर लिया है क्रीम डाल दिया है क्रीम को फेला लेंगे उसके बाद third layer रखेंगे जो सबसे नीचे वाला पाठ है उसको उल्टा करके हम उपर रख देंगे side side में chrome coating भी करते जाएंगे नीचे वाला side को उपर उल्टा करके रखने से chrome ज्यादा नहीं निकलता है उपर वाला side को भी हम सुगर सिराप से सोक कर लेंगे icing कर लिया था icing को नहीं दिखाया है वीडियो बहुत ज़्यदे लंबा हो जाता है अभी एक plate में दो color ले लेंगे हम thread design करने वाले है तो एक red color ले लिया है gel color और थोड़ा सा green gel color ले लिया है अब धागे को color में अच्छे से डुबा लेंगे चमस से हाथ लगाएंगे तो पुरा हाथ color color हो जाएगा इसलिए चमस के सहारे से thread को हम color में deep कर रहे है अब के के ऊपर neutral gel दालेंगे neutral gel में थोड़ा सा yellow food color डाल दिया था gel color और यहाँ पर मैंने गलती कर दी neutral gel मैंने घर पर ही बनाया था लेकिन थोड़ा liquid हो गया है तो फिर भी हमारा डिजाइन अच्छे से ही बन जाता है लेकिन और थिक होता तो फ्लावर खिलके आते तो धागे को ऐसे जिग जग मोट पे रख दिया जिग जग करके रख दिया और नीचे से थिरे से खीच देंगे तो फ्लावर की तरह डिज दागे पर इसलिए और और कलर नहीं मिक्स किया इसी धागे को ही जग जग मोट पे थ्री बर कर दिया तो तीन फ्लावर निकल के आगे उपर और कुछ डिजाइन नहीं देंगे बोर्डर ओर नीचे सिर्फ एक बोर्डर बना देंगे एन वान नोजल से और मैंने आज पहली दिवा ठेट वाला डिजाइन बनाया था तो ज्यादा अच्छा नहीं हुआ है फर्स्ट टाइम ट्राइ किया नेक्स टाइम देखेंगे और भी 100% देने की कोशिश करूंगे आप सबको कैसा लगा जरूर बताएगा फर्स्ट ठेट डिजाइन का केक नेचे का बॉर्डर भ किजिएगा और शेर भी किजिएगा थेंक यू फॉर वचिएगा थेंक यू फॉर वचिक